नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। दोस्तों आज का जो ये वीडियो रहने वाला है कि rajasthan wale मध्य प्रदेश या हरियाणा से एसटीसी कर सकते हैं या नहीं, अगर कर सकते हैं तो एसटीसी करने के लिए क्या योग्यता रहने वाली है, फॉर्म कब से शुरू होंगे या इसकी जो rajasthan में मान्यता है या नहीं, इस सब के बारे में आज इस वीडियो में हम विस्तार से चर्चा करेंगे। और दोस्तों इसके अलावा सभी जो इन्फॉर्मेशन है आपको जो जानना ज़रूरी है वो इसके माध्यम से आज हम बताएंगे। तो दोस्तों अभी तक आप हमारे यूट्यूब चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम इस चैनल के माध्यम से अलग-अलग तरह की जो वैकेंसी आती है उसमें कौन से डिप्लोमा होते हैं कौन से नहीं होते हैं उसके बारे में हम अपडेट देते रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आज का ये वीडियो है rajasthan wale जो विद्यार्थी है वो मध्य प्रदेश यानी mp से एसटीसी कैसे कर सकते हैं या उसके जो ऑनलाइन फॉर्म शुरू हो चुके हैं। एमपीबीएसटीसी या dled, जो आपके mp की जो dled है दोस्तों उसके जो नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। भोपाल में जो दोस्तों इसका बोर्ड है राज्य शिक्षा केंद्र, ये जो दोस्तों आपका भोपाल है उसमें दोस्तों आपके ये बोर्ड फॉर्म भरवाएगा और उसके फॉर्म चालू हो गए। ये जो आज दिनांक है 17 मई, उसमें दोस्तों इसने प्रेस नोट जारी करके फॉर्म जो भरने की डेट है वो इसमें दे रखी है। और दोस्तों क्या दे रखी है कि इसमें आपके प्राचार्य जिला शिक्षा प्रशिक्षण संस्थान समस्त मध्य प्रदेश को ये सूचित किया गया। विषय dled नियमित पाठ्यक्रम 2023-24 में ऑनलाइन प्रवेश प्रक्रिया, यानी कि आपके जो dled है उसी को हम bstc बोलते हैं rajasthan में, और आजकल rajasthan में भी इसका नाम dled हो गया है, डिप्लोमा इन एजुकेशन दोस्तों उसके लिए। तो विषय अंतर्गत लेख है कि dled नियमित पाठ्यक्रम में सत्र 2023-24 में प्रवेश प्रक्रिया mp ऑनलाइन के माध्यम से 18 मई से प्रारंभ की जा रही है, यानी कि आज दिनांक 18 मई है, आज से जो ऑनलाइन प्रक्रिया यहाँ पर प्रारंभ हो चुकी है। प्रवेश प्रक्रिया से संबंधित संबंध सारणी निम्न है। यानी तो ये तो बात हो गई दोस्तों नोटिफिकेशन की। अब दोस्तों कब से फॉर्म भरे जाएंगे, कब तक इसके फॉर्म रहेंगे, ये इस सारणी के माध्यम से यहाँ पर बताया गया है। उससे पहले दोस्तों अगर आपको यह नहीं पता है कि rajasthan में जो ये मान्य है या नहीं है रीट में, जो आप मध्य प्रदेश से जो एसटीसी कर रहे हैं बंदे, या मध्य प्रदेश जो एसटीसी फॉर्म कैसे भरें, मतलब आपको अगर पता नहीं है तो मैं आपको बता दूं कि जो आपके dled पाठ्यक्रम है वो rajasthan में जो एल वन की जो वैकेंसी आती है रीट के अंदर, रीट के बाद में जो थर्ड ग्रेड की वैकेंसी आती है लेवल 1 की, उसमें दोस्तों एसटीसी वाले ही भरते हैं, उसमें आप एलिजिबल होंगे। और दोस्तों आप, अ, पूर्णतया निस-, मतलब आराम से तैयारी कर सकते हैं, अभी से आप वहां एडमिशन ले, ले लें और दोस्तों यहां पर अपनी तैयारी सुचारू रूप से चालू रखें।
और यहाँ पर कोई भी कोर्स लेके या कोचिंग कर सकते हैं, या फिर आप अपने स्वयं के स्तर पे भी आप थर्ड ग्रेड की तैयारी कर सकते हैं। मात्र दो साल के अंदर दोस्तों आप टीचर बन सकते हैं, बस आप में चाहिए वो जोश और जज्बा। तो दोस्तों रही बात मान्यता की, जो राजस्थान में तो मान्य है ही है, उसके अलावा दोस्तों राजस्थान की जो सत्र है वो बहुत लेट चलता है, सिक्स मंथ जो आपके वो लेट रहेगा इस बार। तो जैसे कि अक्टूबर तक कॉलेज चलेगी अलॉटमेंट की, तो अक्टूबर तक दोस्तों आपको देख लो कि अक्टूबर तक इसका जो सत्र है वो सुचारू रूप तक चलता रहेगा। राजस्थान वाले मध्य प्रदेश से जो एसटीसी करना चाहते हैं, दिए गए नंबर पर सामने स्क्रीन पर नंबर दिख रहे हैं, आप वहां पर कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। दोस्तों किसी प्रकार का कोई भी फ्रॉड नहीं होगा आपके साथ में, क्योंकि दोस्तों आप चैनल के माध्यम से देख सकते हो कि मैं मतलब आपको चैनल के माध्यम से ही आपको पता चल जाएगा कि ये चैनल किसका है और फ्रॉड क्यों नहीं होगा आपके साथ में। फ्रॉड की बात नहीं है दोस्तों, क्योंकि बहुत सारे कॉलेज अलॉटमेंट के नाम से पहले पैसे ले लेते हैं, फिर उनको कॉलेज मिलती नहीं है, तो ऐसा अपने यहाँ पर नहीं होने वाला है। जो मध्य प्रदेश में फॉर्म शुरू हो चुके हैं एसटीसी यानी डीएलएड के, डीएलएड या एसटीसी जो आपके मध्य प्रदेश से होती है उसके फॉर्म शुरू हो चुके हैं। कैसे भरना है वो दोस्तों आप हमारे ऊपर छोड़ दो, बस आपको तो केवल एग्जाम देने वहाँ पर जाना होगा। तो दोस्तों डीएलएड नियमित पाठ्यक्रम 2023-24 में समय सारणी क्या है? प्रथम काउंसलिंग दोस्तों 18 से 29 मई तक यहाँ पर दोस्तों फॉर्म भरे जाएंगे। उसके बाद में उनतीस ये दोस्तों चॉइस फिलिंग भी साथ साथ चलेगी 11 दिवस, और दोस्तों 2 से 8 जून तक आपके महाविद्यालय में या डाइट आपको वहाँ पर मिल जाएगी। फर्स्ट तो ये हो गया दोस्तों। द्वितीय चरण दोस्तों ये इसके साथ साथ हो जाएगा बाय 28 जून तक। उसके बाद में तृतीय चरण दोस्तों आपके ये 15 जुलाई तक चलेगा। इसमें दोस्तों ये है, और 4 जुलाई तक आपके अंतिम प्रवेश है दोस्तों। इसके बाद दोस्तों एडमिशन होंगे कि नहीं होंगे इसका कोई फिक्स नहीं कह सकते हैं, क्योंकि पिछली बार क्या हुआ दोस्तों, राजस्थान की जो एसटीसी का रिजल्ट आया था, जो आपके बीएसटीसी है यानी डीएलएड राजस्थान की, उसका रिजल्ट आने के बाद बच्चे भागे एमपी की तरफ। तो एमपी में दोस्तों उनको वहाँ पर एडमिशन हो गई है क्लोज। तो दोस्तों क्लोज होने के बाद में क्या हुआ, तो राजस्थान वाले जो बच्चे हैं उनको एक साल ख़राब हो रहा था, तो वो भागे फिर हरियाणा की तरफ। तो दोस्तों हरियाणा में भी लगभग एक राउंड बचा था, तो जिनका कुछ बंदूका हो गया कुछ का नहीं हुआ। तो अभी भी टाइम है दोस्तों, इसमें आप एडमिशन शुरुआत से ही ले सकते हैं, ताकि आपको दोस्तों एक साल ख़राब नहीं हो और आप आराम से रीट का एग्ज़ाम दे के थर्ड ग्रेड का एग्ज़ाम दे सकते हैं। ये तो हो गई दोस्तों मध्य प्रदेश से जो एसटीसी करने के लिए आपको क्या करना होगा, या इसकी दोस्तों आपको आ, कैसे फॉर्म भरना है। दोस्तों ये पूर्णतः सरकारी की तरफ से अलॉटमेंट कॉलेज में ही आपको एडमिशन दिया जाएगा। पर रही बात आपको वहाँ पर सरकार की जो गवर्नमेंट स्कूल है वहाँ पर इंटर्नशिप होगी, डाइट में आपको जाना होगा कि नहीं होगा, ये सब कुछ दोस्तों आप मुझे कॉल करके आप पूछ सकते हैं और दोस्तों एडमिशन ले सकते हैं। धन्यवाद।